नमस्कार, जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, वंदे मातरम। प्रिय प्रतिभागियों, आज हम लोग छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर के अंतर्गत उन महत्वपूर्ण घटनाओं का अध्ययन करेंगे जो इस सितंबर माह में विशेष उपयोगी है आपके परीक्षाओं के लिए। तो चलिए आज नजर डालते हैं वे कौन सी घटनाएं हैं जो आपके प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। तो क्लास को शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को आप लोग लाइक बटन को शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यदि आप नए प्रतिभागी होंगे तो बेल आइकॉन को आप ऑन करके रखिएगा, इससे जब भी हमारी क्लासेस होंगी ऑनलाइन के माध्यम से उसका जानकारी आप तक पहुंच जाएगा। और सभी प्रतिभागी इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और देखने के बाद आप सभी से मेरी विनम्र प्रार्थना है, आग्रह है कि आपको ये सेशन कैसा लगा इसके बारे में भी आप जरूर कमेंट करिएगा, ताकि हम अपने अगले एपिसोड में उन कमियों को, आपके द्वारा बताए गए सुझावों को शामिल करें साथियों। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के सेशन को, छत्तीसगढ़ करंट अफेयर, जो कि आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। तो Chhattisgarh करंट अफेयर में हम देखते हैं खासकर तो पहली जो जानकारी है, गौर करिएगा मेरे सभी प्रतिभागीगण, बेमेतरा में विश्व के सबसे ऊंचे बम्बू टावर का आज गडकरी करेंगे वर्चुअल उद्घाटन। हालांकि ये आज की खबर नहीं है, इस सितंबर माह की खबर है, 18 सितंबर। तो आप देख रहे हैं 18 सितंबर बुधवार को जो है विश्व बांस दिवस के अवसर पर, विश्व बांस दिवस 18 सितंबर को मनाया जाता है। बांस आप जानते हैं उपयोगी है, घरेलू के लिए भी देखा जाए तो ठीक है, उद्योग जगत में बहुत उपयोगी है। तो 18 सितंबर विश्व बांस दिवस के अवसर पर बुधवार को आपको ये 18 सितंबर याद रख सकते हो विश्व बांस दिवस के नाम से, बाकी दिन विन को याद करने की जरूरत नहीं है। आपका जो बेमेतरा जिला है वहां पर एक गांव है कठिया गांव, याद रखना कठिया गांव। तो हम लोग बचपन में पढ़े हैं काठ मतलब लकड़ी, और हम लोग गाना भी सुने हैं, लकड़ी की काठी, काठी पे घोड़ा, घोड़े पे, ऐसा करके सुने ना, बच्चे लोग बहुत सुनते हैं। तो काठी से याद रखना, वो काठी किससे बना हुआ है, बांस की काठी याद रखना। तो बांस से आपको याद रहेगा। तो बांस से कठिया गांव में क्या बनाया गया है, सबसे ऊंचा बम्बू टावर। यह सबसे खास बात है दिलचस्प कि यह दुनिया के सबसे ऊंचे बम्बू टावर का केंद्रीय सड़क परिवहन, मतलब ये दुनिया का सबसे ऊंचा बम्बू टावर है दुनिया का। ये बड़ी खास बात हो जाती है, तो लोग इसको जानेंगे, पहचानेंगे और इसका नाम दुनिया तक पहुंचेगा। तो दुनिया का सबसे ऊंचा बम्बू टावर कहाँ है बोलने से जिला बेमेतरा, और गांव का नाम को अच्छे से याद रखिएगा, कठिया गांव।
तो यहाँ पर इसके उद्घाटन के लिए हमारे केंद्रीय मंत्री जानते हैं, है ना, कि नितिन गडकरी जी का आगमन हुआ था और ये हालांकि आए नहीं थे, वहीं दिल्ली से बैठे-बैठे जो है वर्चुअल वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से जो है इसका उद्घाटन किए थे। तो आजकल जानते हो डिजिटल युग आ गया है, तो चीज़ों को जो उद्घाटन करने का जो तरीका है, समय की बचत हो जाता है, बहुत सारी चीज़ों बचत होता है। तो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो है इस जगह में विश्व मतलब विश्व का जो सबसे बड़ा टावर है, ऊंचा टावर है, इसका जो है क्या हुआ है, उद्घाटन हुआ है। तो याद रखेंगे, प्रश्न आ सकता है कि छत्तीसगढ़ का कौन सा जगह है या स्थान है जहां पर विश्व का ऊंचा बम्बू टावर स्थापित किया गया है हाल ही में, तो आपको याद रखना है कठिया गांव। ऑनलाइन वाले सभी इसको कमेंट करेंगे ताकि आपको याद रहेगा। पेरिस के एफिल टावर, ध्यान देंगे इसमें खास जो विशेषता है, पेरिस का जो एफिल टावर जैसे डिजाइन वाले 140 फीट ऊंचा। अब इसकी विशेषता को याद रखिएगा, जैसे आप लोग जानते हो हमारे छत्तीसगढ़ में आप चले जाइए गिरौदपुरी, तो वहां पर गिरौदपुरी में आप देखो कितना बड़ा टावर बना गया है सतनाम पंथ का, तो वो भी बहुत फेमस है। उससे कई बार एग्जाम में पूछा गया है सतनाम पंथ का जो टावर है गिरौदपुरी में, उसके ऊंचाई को लेकर आप जानते हो 70 मीटर से ज़्यादा उसकी हाइट है, कुतुब मीनार से ज़्यादा उसकी हाइट है। तो यहाँ पर आप देखोगे दुनिया में पेरिस को सब जानते हैं, अभी पेरिस ओलंपिक गेम भी हुआ है, तो इसी पेरिस में जो टावर है उसको क्या बोलते हैं, एफिल टावर। तो इसी के जैसे डिजाइन वाले 140 फीट ऊंचे इस टावर का निर्माण भव्य दृष्टि सृष्टि उद्योग ने किया है। भव्य सृष्टि है ना, तो सृष्टि उद्योग ने किया है, जो बांस प्रौद्योगिकी से जुड़े गणेश वर्मा का स्टार्टअप है। तो गणेश वर्मा का ये उनका एक स्टार्टअप है, उनका एक उद्योग है, उनका उद्योग का नाम है सृष्टि उद्योग। तो भव्य सृष्टि उद्योग ने जो है इस एफिल टावर जितना ऊंचा 140 फीट का बम्बू से, बांस से क्या है, टावर बनवाया है। तो विश्व का सबसे ऊंचा बम्बू टावर आप सभी लोग याद रख लीजिए, कठिया, जिला बेमेतरा, जिला बेमेतरा। तो सभी को याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगली खास जानकारी देखते हैं, ये आपके सामने पिक्चर भी है उसका, आप देख रहे हो ये एफिल टावर सब बांस से बना है। नितिन गडकरी जी जो है इसका शुभारंभ किए हैं वर्चुअली। तो आप बड़ा देखें, बड़ा सुंदर एफिल टावर जैसे डिजाइन है, बांस से बना हुआ है, 140 फीट, ये दुनिया का सबसे ऊंचा है ना। फोटो में भले लग रहा होगा थोड़ा सा, लेकिन इतना एक एक मंजिल है, देख लो 140 फीट मान के चलिए तो 14 मंजिल जो बिल्डिंग होता है ना, 14 मंजिल है इमारत, उतना इसका हाइट है मान के चलिए। तो ये दुनिया का सबसे ऊंचा बांस द्वारा बनाया गया निर्मित कहना चाहिए एफिल टावर कहाँ है बोलने से, इसको मैं बोल सकता हूँ छत्तीसगढ़ का एफिल टावर। अब एक नया प्रश्न बन सकता है कि छत्तीसगढ़ का एफिल टावर कहाँ है भाई, तो आपको बोलना है कठिया गांव, कठिया गांव। आप लोग जाके अपना सेल्फी वेल्फी ले सकते हो यहाँ से यादगार बनाने के लिए। अगली जानकारी देखिए, ये और देखिए इसके बारे में खास, विश्व का सबसे ऊंचा बांस की टावर बेमेतरा जिले में कठिया गांव में। अब तो लगता है मुझे आप लोग हमेशा याद रखोगे। तो ये कठिया गांव एफिल टावर याद रखना, बांस से बना है इसलिए इसको बोलते हैं बम्बू टावर।
अगला देख खास जो सितंबर में हुआ है, मनमोहक छटा बिखेरता हुआ फुलपाड़ जलप्रपात। आप जानते हैं जैसे ही बारिश का मौसम आता है, जून जुलाई अगस्त सितंबर में, तो फिर जो वाटरफॉल है उनमें अलग ही खूबसूरती बढ़ जाती है। तो ये जो फुलपाड़ जलप्रपात है यह दंतेवाड़ा का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। ध्यान दीजिएगा, दंतेवाड़ा जिला जहां पर गिनती के वाटरफॉल है, बाकी अब बस्तर में चले जाओ, बीजापुर बहुत सारे हैं, लेकिन दंतेवाड़ा में हैं, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं कंपेयर करोगे आप बस्तर और बीजापुर से। तो यहाँ पर दंतेवाड़ा में फुलपाड़ जलप्रपात सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ये आपको याद रखना है। कहाँ का? दंतेवाड़ा। नाम क्या है? फुलपाड़। इसके बारे में देखिएगा, यह बैलाडीला पहाड़ी क्षेत्र के अरनपुर घाटी के कुरुम नाला से होते हुए फुलपाड़ झरना बनाती है, निर्मित करती है। और यह अनुमान लगाया जाता है कि यह झरना लगभग 200 फीट की ऊंचाई से गिरती है। तो काफ़ी हाइट है, 200 फीट से गिरना मतलब बहुत ऊंचा हो जाता है। इतना तो चित्रकूट का हाइट नहीं, चित्रकूट का 90 फीट है, तीरथगढ़ का 300 है। तो ये 200 फीट ऊंचाई के साथ गिरती है फुलपाड़ जलप्रपात। आप इसका फोटो भी देख सकते हैं फुलपाड़ जलप्रपात का। ये देखिए, मनमोहक छटा बिगाड़ता हुआ फुलपाड़ जलप्रपात। आप देख रहे हो ये जो गिर रहे पानी सीढ़ी नुमा गिर रहा है ना। छत्तीसगढ़ अंचल में कई स्थानों पर प्राकृतिक रूप से बहने वाले झरने देखे जा सकते हैं जो शासन के नक्शे में नहीं है, लेकिन जब बरसात का मौसम आता है तो ये उभर कर सामने आता है वाटरफॉल। तो यहाँ पर आपको फुलपाड़ जलप्रपात, अब इसको याद कैसे करना है तो ट्रिक देखिए। ट्रिक आप सभी जानते हैं कि दंतेवाड़ा में कौन सी देवी विराजमान है, आपको याद रखना है इक्यावन शक्तिपीठ में से एक माँ दंतेश्वरी। माँ जी का, माँ का जो है दांत गिरा था तो दांत से उसको क्या बोलते हैं हम लोग, दंतेश्वरी। तो काकती वंश के द्वारा, अन्नम देव के द्वारा जो है मंदिर का निर्माण किया गया था। इस माँ दंतेश्वरी के नाम में याद को याद रखना है, दंतेश्वरी माता में फूल चढ़ाना है। क्या चढ़ाना है? फूल। माँ को फूल चढ़ाओ, तो फूल से याद रखना फूल पाड़। तो फूल पाड़ जलप्रपात कहाँ है बोलने से दंतेवाड़ा आपको याद रहेगा। ये तो याद करने का तरीका क्या है, फूल पाड़। स्पष्ट है। आगे बढ़ते हैं साथियों, अब अगली जानकारी तीसरा खास, हर्रा और चिरौंजी, इनकी जो गुठली है इसके आयुर्वेदिक गुणों पर होगा अब शोध, रिसर्च होने वाला है। हर्रा औषधियों में इनका स्थान जो है तुलसी के बाद आता है हर्रा का। तुलसी जानते हो सबसे बड़ा वंडर ड्रग बोलते हैं तुलसी को। तुलसी का जो पौधा होता है उसके पत्ते होते हैं, उसका हर चीज काम आता है। उसका दूसरा जो सबसे खास माना गया है औषधि में से हर्रा। तो ये जो हर्रा है जिसको आ, रोगियों की माँ कहते हैं, इसको हर्रा को ऐसा कहा जाता है, पेट का सबसे जबरदस्त इलाज करता है हर्रा जो ये औषधि है। दूसरा है चिरौंजी, इसके जो गुठली है इन पे क्या होगा शोध। चलिए देखते हैं क्या खास है। तो बस्तर में आप जाएंगे तो जंगल में मिलने वाले हर्रा और चिरौंजी, यह जो हर्रा और चिरौंजी, चिरौंजी जो है चार नामक जो फल है कह सकते हो, उससे निकलते हैं, उसको चिरौंजी बोलते हैं। तो चिरौंजी गुठली के आयुर्वेदिक गुणों पर शोध करने बस्तर में जो है आयुर्वेदिक बस्तर में आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान की स्थापना की जाएगी। तो ये एक नया प्रश्न उठ सकता है कि हाल ही में कौन से वनोपज पर आयुर्वेदिक जो कौन से मतलब आयुर्वेदिक वनोपज है जिसपे शोध होने वाला है, तो आपको बोलना है हर्रा और दूसरा है चिरौंजी। चलिए इसमें देखेंगे, भाजपा ने मोदी की गारंटी के तहत यह घोषणा की है कि यदि बस्तर में आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान की स्थापना होती है तो हर्रा और चिरौंजी के अलावा और भी जो अनुपज है इन पे शोध किया जा सकता है। आप सभी जानते हैं कि हमारे छत्तीसगढ़ में औषधियों की भरमार है, इसीलिए हमारे राज्य को जो है हर्बल स्टेट बोला जाता है। ठीक है, तो हर्बल स्टेट के नाम से हमारा छत्तीसगढ़ जाना जाता है। राज्य के मतलब देश के चुनिंदे ऐसे राज्य हैं जिनको हर्बल स्टेट का दर्जा है, उनमें से हमारा छत्तीसगढ़ है। तो हर्बल स्टेट के नाम से जाना जाने वाला छत्तीसगढ़, जिसमें खास देखेंगे बस्तर जो क्षेत्र है वो हर्बल के क्षेत्र में समृद्ध है। और यहाँ पर यदि आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान खुलेगा तो कहीं ना कहीं वहाँ के जो स्थानीय औषधियाँ हैं उनको काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट मिलेगा, फिर उनका जो है काफ़ी ज़्यादा डिमांड होगा, उनका ज़्यादा उपयोग होगा और ये जनमानस के लिए काफ़ी कहीं ना कहीं उपयोगी है। तो हर्रा और चिरौंजी आपको याद रखना है। एक बार इसका फोटो भी देख लीजिए, ये है हर्रा, जिसे आप लोग सुने होंगे हर्रा बहड़ा जो है इसको मिलाकर हर्रा आंवला है ना, आंवला हर्रा बहड़ा को मिलाकर त्रिफला बनाते हैं, ये बहुत उपयोगी होता है शरीर के लिए। ये हर्रा है, ये हर्रा का कच्चा वाला फल है, ठीक है। ये हर्रा का जो कच्चा वाला फल है सूखने के बाद ऐसा हो जाता है, ऊपर का जो छिलका होता है इसका जो पाउडर रहता है वो पाउडर जो है वो औषधि काम करता है। दूसरा आप देखेंगे चार, तो चार जो है आ, देखोगे चार, ये आपका चार से चिरौंजी, ये तो पूरा आप देख रहे हैं ये हर्रा है। ये हर्रा बिल्कुल जब शुरुआती दौर में इस टाइप से थोड़ा सा टाइम हुआ, जैसे आम देखते हो ना, आम शुरू में छोटा छोटा रहता है फिर बड़ा साइज हो जाता है, ऐसे ही हर्रा शुरुआत में ऐसा रहता है, फिर बड़ा होने के बाद ऐसा, सूखने के बाद ऐसा, बहुत ही शानदार उपयोगी। मान लो खांसी है, सर्दी है, पेट खराब है, तो ये आप खाओगे तो एकदम बढ़िया। ऐसे ही चिरौंजी को देखो तो चिरौंजी चार नामक वृक्ष से रहता है। गर्मियों के दिन में खास कर ये फलता है, तो गर्मी के दिन में खाओगे तो बहुत ही मीठा, बहुत ही सुंदर मीठा, बहुत ही स्वादिष्ट रहता है। तो ये जो चिरौंजी है इसको खाने के बाद इसका निकलता है गुठलू, तो इसी गुठलू को फोड़ के उसका निकलता है चिरौंजी। और वो चिरौंजी आप लोग खीर के माध्यम से खाए होगे, खीर वगैरह में हलवा पकवान बनता है ना, इसमें खास कर डलता है चिरौंजी वगैरह। तो ये चिरौंजी है, इसको रेड डाटा में भी शामिल किया गया चिरौंजी को, ये लुप्त हो जा रहा है ऐसा बोला जा रहा है। तो चिरौंजी का जो गुठली है इसका प्राइस ही बहुत ज़्यादा रहता है, ध्यान रखना है चिरौंजी। तो हर्रा और चिरौंजी याद रखिएगा। अगला देखिए चौथा जो जानकारी है, कबाड़ से जुगाड़। कबाड़ से जुगाड़, आप ध्यान से देखेंगे, कबाड़ मतलब जो कबाड़ी वस्तुएं हैं जिनको हम लोग घर में वेस्ट मानते हैं या फिर उसका उपयोग नहीं हो पाता, फिर उसको फेंक देते हैं, तो कबाड़ी लोग जो है या कबाड़ के माध्यम से उसका जो है वेस्ट को बेस्ट बनाएंगे। तो वेस्ट को बेस्ट, तो ध्यान देंगे।
हीरा ग्रुप है, एक कंपनी है हीरा ग्रुप, आयरन कंपनी है, छत्तीसगढ़ में बहुत ही फेमस है ये निजी कंपनी है हीरा ग्रुप। तो हीरा ग्रुप के द्वारा जो है राज्य की पक्षी कहलाने वाली मैना, राज्य पक्षी क्या है आपका, आप लोग जानते हो, मैना जो है, इस मैना की मूर्ति की 100 किलोग्राम का जो है मूर्ति बनाया जाएगा, वो भी बनेगा किससे, कबाड़ से। तो कबाड़ से 100 किलो वजन का जो है मैना का मूर्ति बनने वाला है, वो भी कबाड़ से। और ये कहाँ बनने वाला है, रायपुर के गांधी उद्यान में। तो रायपुर के गांधी उद्यान में ये आपको देखने को मिलेगा और इसका लोकार्पण किनके द्वारा किया गया है, सीएम विष्णु दाय के द्वारा कर दिया गया है। तो हमारे चीफ मिनिस्टर विष्णुदेव साय जी के द्वारा यह जो है कबाड़ से जुगाड़ के माध्यम से हीरा ग्रुप के द्वारा मैना की मूर्ति, जो कि राज्य पक्षी है मैना, ठीक है, पहाड़ी मैना बोलते हैं इसको। तो ये जो पहाड़ी मैना है इनका जो है मूर्ति स्थापित किया जा चुका है, कहाँ बोलने से, रायपुर के गांधी उद्यान। इस ग्रुप के द्वारा, तो याद रखिएगा हीरा ग्रुप। ये आप देखिए फ़ोटो, सौ किलो कबाड़ से तैयार किया गया राष्ट्रीय पक्षी पहाड़ी मैना की प्रतिमा आप देख रहे हैं, बड़ा सुंदर दिख रहा है ना। ये मानव की आवाज का नकल करता है ये खास, ये है, देख रहे हो, आज कबाड़ से बनी गौरैया का लोकार्पण, तो बड़ा सुंदर यहाँ पर बना हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए पांचवा एक जानकारी, बृजमोहन बने छत्तीसगढ़ स्विमिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष है। बृजमोहन आप जानते हो रायपुर लोकसभा से सांसद है। तो सांसद बृजमोहन अग्रवाल को छत्तीसगढ़ स्विमिंग एसोसिएशन, स्विमिंग जानते हैं तैराकी, तैराकी संघ बोल सकते हो या स्विमिंग एसोसिएशन का अध्यक्ष बनाया गया है। जैसे अभी थोड़े दिन पहले आप देखें तीरंदाजी एसोसिएशन है ना, जिसको बोलते हैं आर्चरी एसोसिएशन के अध्यक्ष बने हैं सीएम विष्णुदेव साय तीरंदाजी के। और यहाँ पर आप देख रहे हैं स्विमिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बने हैं, हमारे सांसद रायपुर के बृजमोहन अग्रवाल जी। छत्तीसगढ़ में तैराकी को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाया जाएगा, ऐसा बात सामने आ रहा है। और यह कोशिश रहेगी कि छत्तीसगढ़ के जो खिलाड़ी है वो देश दुनिया में छत्तीसगढ़ का नाम रोशन करे। तो छत्तीसगढ़ में तैराकी एसोसिएशन या फिर स्विमिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन है बोलने से, सांसद बृजमोहन अग्रवाल। इसके लिए छत्तीसगढ़ में स्विमिंग के क्षेत्र में इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित किया जाएगा। साथ ही साथ राज्य के सभी जिलों में अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप स्विमिंग पूल को विकसित किया जाएगा। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के हिसाब से उस स्विमिंग पूल को डेवलप किया जाएगा। तो आप पहचानते सभी हैं बृजमोहन को, बृजमोहन अग्रवाल जी को। तो बृजमोहन जो है छत्तीसगढ़ स्विमिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं। ऐसे ही आपको याद रखना है तीरंदाजी के, तो तीरंदाजी के आपको याद रखना है इस संघ के आर्चरी के किनको बोलना है आपको, सीएम विष्णुदेव साय है ना, सीएम।
ये आपको याद। तो ये आपको संघ, बहुत सारे भी संघ देखना, नए नए संघ का गठन हो रहा है। आप लोग को ये कल नेक्स्ट जो मैं एपिसोड पढ़ाऊंगा उसमें बहुत सारे भी संघ हैं जिनके जो है वो अध्यक्ष उपाध्यक्ष बनाए गए हैं, उनका वीडियो अगला वीडियो में आपको जानकारी मिलेगा साथियों। अगला है बस्तर ओलंपिक। बस्तर ओलंपिक आप जानते हो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का क्रेज काफ़ी था जब भूपेश बघेल की सरकार थी। अभी आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा परंपरागत खेलों को बढ़ावा देने के लिए जो है बस्तर में खासकर बस्तर ओलंपिक का आयोजन किया गया है। और ये बस्तर ओलंपिक का आयोजन बस्तर क्षेत्र में कब से कब तक किया जाएगा, सवाल ये आ सकता है स्टेटमेंट के रूप में। तो बस्तर ओलंपिक का आयोजन एक से पंद्रह नवंबर, मतलब पंद्रह दिनों तक यह कार्यक्रम का संचालन होगा। कितने दिनों तक? पंद्रह दिनों तक। सभी अभ्यर्थी याद रखेंगे, पंद्रह दिनों तक जो है यह कार्यक्रम का संचालन होगा। तो सभी अभ्यर्थी इसको याद रखिएगा। बस्तर ओलंपिक गेम जिस दिन राज्य स्थापना दिवस होता है एक नवंबर, तो उसी दिन से चालू होगा, तो पंद्रह नवंबर तक चलेगा। इसका उद्देश्य क्या है बोलने से आपको स्पष्ट रूप से याद रखना है, बस्तर में या फिर छत्तीसगढ़ के स्थानीय खेलों को बढ़ावा देने के लिए। यह आयोजन दिव्यांगों और आत्मसमर्पित नक्सलियों को अपनी खेल क्षमताओं को प्रदर्शित करने का अवसर प्रदान करेगा और इससे समुदाय को खेलों के माध्यम से व्यापक दुनिया से जुड़ने का भी मदद मिलेगा। तो यह आयोजन किसको समर्पित है? दिव्यांगों को और आत्मसमर्पित जो सरेंडर किए हैं नक्सली उनको। तो ये खास फोकस किया जा रहा है जो सरेंडर हुए हैं उन नक्सली, उन भाइयों बहनों को जो है इसमें चांस मिलेगा, दिव्यांगों को चांस मिलेगा इसमें। तो ये कहीं ना कहीं एक उनको प्रोत्साहित करने के लिए कार्यक्रम चलाया गया है। साथ ही साथ इसका उद्देश्य परंपरागत खेलों को बढ़ावा देने के लिए भी है, ये भी याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ये देख लीजिए इसका झलक है ना। बस्तर ओलंपिक गेम एक नवंबर से होगा, पंद्रह नवंबर तक ओलंपिक गेम, खो कबड्डी खासकर। अगला खास जानकारी देखिए, सुपा बेड़ा, ये जगह बहुत ही चर्चित रहा है पिछले दस सालों से। सुपा बेड़ा व पीपल खूटा, जो कि कहाँ है याद रखेंगे हमेशा, सुपा बेड़ा, सुपा गरियाबंद में। तो आप जाएंगे गरियाबंद में, यहाँ पर कमार जनजाति, कंडरा जनजाति खास देखने को मिलता है। ये लोग बांस से बहुत सारे काष्ठ, हस्तशिल्प कला बांस वाला बनाते हैं, तो सुपा बनाते हैं बांस से आना। तो गरियाबंद में सुपा करके है जगह, सुपा बेड़ा। तो राज्य के गरियाबंद में ऐसा क्या हुआ, गौर से सुनिएगा। राज्य के गरियाबंद जिले के मैनपुर एक तहसील है, यहाँ पर स्थित सुपा बेड़ा और एक गांव है पीपल खूंटा। यहाँ की लगभग पच्चीस प्रतिशत जो आबादी है वो गंभीर बीमारी से पीड़ित हो चुके हैं और बीमारी है किडनी की बीमारी। क्या है कारण, ध्यान सुनिएगा। यहाँ के दोनों गांव के जो बोरवेल हैं और कुएं के पानी में दुर्लभ माने जाने वाले खनिज लिथियम।
दुर्लभ खनिज लिथियम, क्रोमियम, मैंगनीज और फ्लोराइड, ये जो दुर्लभ तत्व है इनका और साथ ही साथ आर्सेनिक तत्व, इनकी मात्रा जो है सामान्य से काफी ज्यादा पाया गया है, जिसके वजह से वह पानी क्या हो गया है, दूषित हो गया है। शरीर के लिए तो खराब हो गया है ना, शरीर को प्रभावित कर रहा है, सीधा किडनी को जो है क्या कर रहा है, प्रभावित कर रहा है। उस गांव के 25% लोगों की जो है आबादी का 25%, 100 में मान के चलो 25 लोगों का किडनी खराब हो गया मान के चलो। कारण वहां के पानी में कौन कौन से जो है खनिज मिल रहे हैं, लिथियम, क्रोमियम, मैग्नीशियम, फ्लोराइड और आर्सेनिक, जिसकी वजह से इंसान का किडनी जो है वो प्रभावित हो रहा है। तो ये कौन सा गांव है, कौन से जिले का गांव है, तो याद रखेंगे गरियाबंद जिला है, जगह का नाम है सुपाबेड़ा और पीपल खूंटा। तो इसको याद रखिएगा, ये अभी की बात नहीं है, बहुत पहले से ये चर्चित जगह है। यहाँ के पानी में जो है विषाक्त खनिज आपको देखने को मिले, जो शरीर के लिए प्रभाव, मतलब शरीर को नुकसान पहुंचाता है। ये सुपाबेड़ा, तो ग्राम पंचायत सुपाबेड़ा, देखिए आप लोग, विकास खंड देवभोग, जिला गरियाबंद। तो कम से कम जिला को याद रखिएगा और जगह के नाम। तो सुपाबेड़ा में किडनी से आए दिन मौत हो रहा है, कारण पानी यहाँ का जो है ठीक नहीं है। आठवीं जानकारी देखेंगे, नवंबर तक तैयार होगी ओपन जेल। नवंबर में जो है खुला जेल राज्य में एक और होगा। जिले में क्षमता से अधिक कैदियों की भीड़ और उनके रहने की अमानवीय परिस्थितियों को लेकर जनहित याचिका में आज शासन ने बताया कि नवंबर में बेमेतरा में खुली जेल का निर्माण पूर्ण हो जाएगा। तो सितंबर में बेमेतरा काफ़ी हाईलाइट हो रहा है भाई, ध्यान रखेंगे। बेमेतरा में बन गए बम्बू टावर कठिया गांव में, और इसी बेमेतरा में खुली जेल। बेमेतरा में जाएंगे तो बहुत ही खास आपको देखने को मिलेगा, वहीं पर जो है गिधवा पक्षी अभ्यारण्य है और झालम में गाय अभ्यारण्य। गाय अभ्यारण्य आपको याद रखना है और पक्षी अभ्यारण्य, इस नाम से आप देखेंगे तो बेमेतरा फेमस हो जाता है। गाय अभ्यारण्य ये झालम में है, जगह है झालम, और पक्षी अभ्यारण्य करके कहाँ है बोलने से याद रखना गिधवा, गिद्ध से गिधवा, गिद्ध पक्षी है ना। तो यहीं पर खुली जेल का निर्माण किया जा रहा है। तीसरा भी जो पढ़ो आज पहले ही पॉइंट जो था मेरा वो है आपका कठिया गांव में एफिल टावर जैसा दुनिया का सबसे ऊंचा बम्बू टावर। तो ये ओपन जेल कहाँ खुल रहा है? ग्राम पथर्रा में। पथर्रा एकदम भाठा एरिया है, मुरमा इलाका। पथर्रा में जो है खुला, बहुत बड़ा एरिया में खुला एरिया है, यहीं पर जो है जेल बनने वाला है। तो ये खुली जेल होगी ग्राम पथर्रा में। तो याद रखना पथर्रा, कैदी लोग को फेंक फेंक के मारेंगे, ऐसे याद रखना, एक दूसरे को फेंक के मारेंगे। कैदी लोग जानते हो क्रिमिनल माइंड, ऐसा टाइप से याद कर सकते हो। तो पथर्रा बेमेतरा में है और यहाँ कैदी लोग नजर आएंगे।
अगली जानकारी देखेंगे, नौवीं जानकारी, कांकेर में पहली बार खाली स्थान, यहाँ पे खाली स्थान मत बोलना, एक पहाड़ी है डुमाली की पहाड़ी। क्या है? डुमाली की पहाड़ी। देखो छत्तीसगढ़ में अनेक पहाड़ है, पर्वतीय क्षेत्र है, दंडकारण्य क्षेत्र है, पहाड़ी इलाका। तो यहाँ पर डुमाली की पहाड़ी पर जो है मादा तेंदुए के साथ चार शावक दिखे, तेंदुआ और चार शावक। हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इस जानकारी में इंपॉर्टेंट है डुमाली की पहाड़ी। ठीक है, डुमाली की पहाड़ी चर्चित रहा, यहाँ पर मादा तेंदुए के साथ चार शावक दिखे। शहर से सटा हुआ एक गांव है डुमाली, और उस गांव के पहाड़ को बोलते हैं डुमाली पहाड़ी। और उस गांव में मादा तेंदुआ के साथ उनके चार बच्चे दिखे। पहली बार एक साथ इतने शावक दिखाई देने के कारण वो आकर्षक के केंद्र बना रहा है। चार बच्चे। तो कांकेर का डुमाली पहाड़ याद रखेंगे, तेंदुआ और उनके चार शावक के लिए जो है फेमस हुआ। अगला देखेंगे सितंबर में श्रमिकों को मिलेगा पाँच रुपये में भरपेट भोजन। ये काफ़ी पहले से संचालित किया गया था, लेकिन कुछ दिनों तक, कुछ सालों तक ये इसमें थोड़ा सा आ, काम जो है रुका हुआ था। ये योजना उतने अच्छे ढंग से प्रभावी रूप से संचालित नहीं हो रहा था, लेकिन ये श्रमिकों के लिए, मजदूरों के लिए, काम करने वाले लोगों के लिए एक वरदान है, पाँच रुपये में भरपेट भोजन। तो सीएम विष्णुदेव साय देखेंगे क्या किए हैं। श्रमिकों को पाँच रुपये में भरपेट भोजन मिलेगा, इसके लिए अन्नपूर्णा दाल भात केंद्र खोले जाएंगे। तो अन्नपूर्णा, ध्यान से सुनेंगे, अन्नपूर्णा दाल भात केंद्र बीजेपी सरकार रमन जी की जब गवर्नमेंट थी तो उन्होंने भी यहाँ के, उन्होंने ही कहना चाहिए शुरू किया था, अब बीच में कहना चाहिए बाधित हो गया था, इसको फिर से नए सिरे से चालू किया जा रहा है। तो अन्नपूर्णा दाल भात केंद्र, छत्तीसगढ़ भवन और अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण मंडल में पंजीकृत जो श्रमिक होंगे उनको बच्चों की पढ़ाई के लिए अटल उत्कृष्ट शिक्षा योजना की शुरू भी की गई है। तो साथ में साथ इन श्रमिकों को पाँच रुपये में भरपूर दाल भात केंद्र में, अन्नपूर्णा दाल भात केंद्र में खाना तो मिलेगा, साथ ही साथ इनके बच्चों को जो है स्पेशल पढ़ाई के लिए अटल उत्कृष्ट शिक्षा योजना के माध्यम से उनको जो है सहायता दिया जाएगा। तो मुख्यमंत्री ने श्रम विभाग की नई वेबसाइट, वेबसाइट का नाम ही देख लीजिए, श्रमेव जयते। तो श्रम विभाग के द्वारा आप देखेंगे मुख्यमंत्री ने उनके द्वारा बनाए गए वेबसाइट नाम क्या है, श्रमेव जयते, इसका लॉन्च किया है, ये आपको ध्यान रखना। अगला देखो ग्यारह जानकारी, ग्यारहवा जानकारी खास, राज्य की पांच बोली विलुप्त होने का संकट है। पांच बोली ये विलुप्त हो, होने जा रहा है, संकट है ये। कभी मतलब हमारी जो आने वाली पीढ़ी है वो ये पीढ़ी को ज़्यादा बोल नहीं पा रही है, तो ये जो प्राचीन जो बोली है ये विलुप्त होने के कगार पर। कौन कौन से पांच बोली, गौर से देखिएगा।
ऑनलाइन वाले जो देख रहे होंगे सभी से मेरा निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और आखिर में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लग रहा है, जानकारी कैसा लग रहा है। मैं जो है साप्ताहिक current affair, monthly current affair और मेरे द्वारा हमारे टीम में जो है डेली करंट अफेयर, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय का साप्ताहिक करंट अफेयर, वो भी आपको देखने को मिलेगा हमारे यूट्यूब चैनल में। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो करंट अफेयर की तैयारी करना चाहते हैं, कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, वो हमारे इस चैनल से ज़रूर जुड़े रहे साथियों। तो चलिए बात करते हैं राज्य की पांच बोली। पहला बोली है तुरी, है ना? तो छत्तीसगढ़ में बोलते हैं ना टूरी करके, तो टूरी से तुरी याद रखना। दूसरा याद रखना कोरवा बोली, कोरवा। तीसरा है गोंडी, सुने होंगे गोंडी। चौथा है धुरवा और पांचवा है बिलोर। तो ये पांच जनजातियों की जो द्वारा बोले जाने, मतलब पांच जनजातियों द्वारा बोले जाने वाली बोली तुरी, कोरवा, गोंडी, धुरवा, बिलोर, ये विलुप्त होने के कगार पे, इसको आप लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। पांच, तुरी, कोरवा, गोंडी, धुरवा, बिलोर, राज्य की पांच बोली जो विलुप्त होने के संकट में है, तुरी, कोरवा, गोंडी, धुरवा, बिलोर, तो याद रखिएगा। चलिए अब यहाँ पर इस 11 प्रश्न हैं, इन 11 प्रश्नों के आधार पर मैंने आप लोग के लिए चुनकर 10 जो है प्रश्न बनाए हैं, इसका उत्तर भी आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए आप लोग ध्यान रखिएगा इस के आधारित पर। अन्नपूर्णा दाल भात योजना को कब बंद कर दी गई थी? इसका आंसर याद रखेंगे 2022 में बंद कर दिया गया था। अन्नपूर्णा दाल भात योजना को कब बंद कर दी गई थी? तो 2022। फिर से शुरू किया जा रहा है 2024 से, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा प्रश्न, आंसर इसमें दिया हुआ है, बस आप सुने रहिएगा इसको। बाद में जब मैं एमसीक्यू लूंगा स्पेशल करंट अफेयर सीरीज में तो वहां पर आंसर आपको बताना होगा, यहाँ तो आंसर आपको दिख रहा है। दूसरा, विश्व हिंदी शिखर सम्मान किसे मिला है? विश्व हिंदी शिखर सम्मान किसे मिला है? तो याद रखना संतोष चौबे जी को मिला है। संतोष चौबे, विश्व हिंदी शिखर सम्मान। सिंगापुर में इसका आयोजन हुआ, तो सिंगापुर में अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्रीय हिंदी सम्मेलन में सीवी रमन विश्वविद्यालय के कुलपति संतोष चौबे जी को, ध्यान देंगे, संतोष चौबे को यहाँ सम्मान दिया गया है। तो विश्व हिंदी शिखर सम्मान किसे मिला है? तो सीवी रमन यूनिवर्सिटी के जो कुलपति हैं संतोष चौबे को मिला है। दुमाली की पहाड़ी कौन से जिले में है? कांकेर। ठीक है, अच्छे से याद रखना, मैं करंट अफेयर के एमसीक्यू सीरीज लाऊंगा, उसमें आपको बताना होगा। फुलपाड़ जलप्रपात कौन से जिले में है? चार ऑप्शन है, दंतेवाड़ा। अगला देखिए, हाल ही में कठिया ग्राम बेमेतरा में क्या बनाया गया है? लक्ष्मण झूला, कांच का bridge, bamboo tower, Eiffel tower. तो आपको बोलना है बम्बू टावर, 140 फीट ऊंचा। अगला है, स्वच्छ ही सेवा है अभियान, इसकी शुरुआत तेलीबांधा परिसर में मुख्यमंत्री ने कब की? तो स्वच्छता ही सेवा अभियान ये एक अभियान है जो राज्य सरकार ने स्टार्ट किया तेलीबांधा परिसर में, कब? 17 सितंबर। अगला देखिए, छत्तीसगढ़ स्विमिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शन दिया रहेगा, चुनाव करिए, कौन है? बृजमोहन अग्रवाल जी। प्रश्न, उनतीसवें चक्रधर समारोह में किनके द्वारा राधा रास बिहारी, राधा रास बिहारी नृत्य नाटिका की प्रस्तुति दी गई? रेखा, जया दीवान, कैटरीना कैफ, हेमा मालिनी, कुछ भी दे सकता है, तो आपको सही पहचानना है हेमा मालिनी। याद रखिएगा हेमा मालिनी जी को, इन्होंने राधा रास बिहारी नृत्य, पिछला करंट अफेयर बताया भी हूँ। छत्तीसगढ़ की दूसरी वंदे भारत ट्रेन किस रूट पर चलेगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, छत्तीसगढ़ में दो अब वंदे ट्रेन चलेगी, वंदे भारत ट्रेन है ना, वंदे एक्सप्रेस कह सकते हो, है ना, ये वंदे भारत एक्सप्रेस। तो एक चलती है रायपुर से नागपुर के लिए, अब दूसरा चलेगा दुर्ग से सीधा विशाखापट्टनम। तो दुर्ग से विशाखापट्टनम दूसरी वंदे ट्रेन जो है चलने वाली है, उद्घाटन हो चुका है, ध्यान दीजिएगा। तो दो वंदे भारत वंदे ट्रेन छत्तीसगढ़ में चल रही है। आखिरी है, सुपाबेड़ा और पीपल गांव में किस जिले में है जहां के पानी के कारण लोगों की किडनी जो है फेल हो रहा है, किडनी जो है प्रभावित हो रहा है, किडनी की बीमारी हो रही है? ऑप्शन दिया रहेगा और आपको लेना है गरियाबंद। तो इस तरीके से आपके करंट अफेयर पर आधारित 10 एमसीक्यू आप देखे हो, इन प्रश्नों को याद रखिएगा। तो ये खास जानकारी आप सभी के लिए था करंट अफेयर का सेशन, सितंबर की खास घटना। सितंबर और एक हफ्ता बचा है, इस पर भी हम सीरीज लाएंगे, तो इसके लिए भी आप थोड़ा इंतजार करिएगा। मैं फिर मिलूंगा नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप सभी से मेरी अपील है, उम्मीद है कि आप अपने सुझाव जरूर दीजिएगा और कमेंट जरूर करिएगा कि आज का सेशन आपको कैसा लगा। तो फिर मिलेंगे कुछ दिनों बाद, तब तक के लिए जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, वंदे मातरम।